आप देख रहे हैं Samyak India tv. जय भीम साथियों, Samyak india tv में आप सभी का स्वागत है। एक महत्वपूर्ण विषय फिर से हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं। बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब भगवान बुद्ध ने मूर्ति पूजा के लिए मना किया था तो हमारे बौद्ध धर्म में क्यों अभी भी मूर्ति पूजा लोग करते हैं, तो इस पे हम विचार लेंगे, जानेंगे, राज को, तथ्यों को जानेंगे, क्या तथ्य हैं इसके पीछे जुड़े हुए, क्या मायने हैं इस मूर्ति पूजा के। बौद्धाचार्य शांति स्वरूप बौद्ध जी के साथ हम आज मौजूद हैं उनके निवास स्थान पे। मैं स्वागत करता हूं Samyak india tv में और विचार लेते हैं बौद्धाचार्य जी से। स्वागत है, जय भीम साहब।
धन्यवाद भाई हेमंत जी, आपका सवाल बहुत मायने रखता है। ये शंका हम बहुत छोटे थे तब से ही सुनते आ रहे हैं, और सुनते क्या आ रहे हैं, हम भी ये बात कहा करते थे कि जब भगवान बुद्ध ने मूर्ति पूजा के लिए मना किया है तो इस मूर्तियों का क्या काम। वास्तव में जो विचार समाज में तैरते हैं वो कहीं ना कहीं से आते हैं। हमारा मानना यह है कि बहुत सारे सवाल शैतान शरारती लोगों की तरफ से बनाए जाते हैं, और क्योंकि हमारा समाज बहुत भोला है, अपनी संस्कृति से अनजान है, अपनी मान्यताओं से नावाकिफ है, इसलिए वो उनके चक्कर में आ जाते हैं। देखिए, भगवान तथागत सम्यक संबुद्ध का त्रिपिटक, जिसमें 31 ग्रंथ हैं, और जो पाली में वो जब लिखा गया है तो उसके 144 ग्रंथ बने हैं। उसमें कहीं भी बुद्ध के समय में मूर्ति की अवधारणा का वर्णन तक नहीं है। बुद्ध के समय में जब मूर्ति थी ही नहीं, मूर्ति बनती नहीं थी, मूर्ति का चलन नहीं था, तो मूर्ति पूजा का सवाल ही नहीं उठता। ये प्रश्न बनाया हुआ है उन लोगों द्वारा जो खुद दिन रात मूर्ति के सामने नाक रगड़ते रहते हैं, और कहीं ये लोग भी हमारी तरह, य-, यद्यपि वो षड्यंत्रों से सफल हुए हैं, ये हमारी तरह सफल ना हो जाए, इसलिए इनमें भ्रम पैदा करो, इसलिए इनमें द्वंद्व पैदा करो। तो उन्होंने ये विचार अनाड़ी बौद्धों के दिमाग में डाला कि बुद्ध ने तो मूर्ति पूजा को मना किया था, फिर ये मूर्ति पूजा क्यों करते हैं। एक तो बात हुई ये, मूर्ति भगवान बुद्ध से 600 साल बाद कनिष्का के समय में बनाई गई, कनिष्का के महाराजा कनिष्का के समय में बनाई गई। और ये लोग जो मूर्ति, जिसको आप मूर्ति पूजा कहते हैं ना, वो बुद्ध को अपना आदर्श मानकर अपने सामने रखते हैं, ताकि हम उनके जीवन में चलकर जो इन्होंने बुद्धत्व लाभ किया था, हम भी उसका कुछ ना कुछ अनुपालन कर सकें। वो हमारे प्रेरणा के स्रोत हैं, वो हमारे मार्गदाता हैं, वो हमारे स्मारक हैं। इसलिए सीधी सी बात है कि पूजा शब्द पूजा शब्द मूलतः द्रविड़ भाषा का शब्द है, वो भी बहुत प्राचीन भाषा है, बड़ी गौरवशाली भाषा है। वहाँ पूजा शब्द का अर्थ है किसी के सम्मान के कारण, किसी के प्रति सम्मानवश उसे फूल पेश करना, सम्मानवश, पुत्र प्राप्ति के लिए नहीं, मेरा घर बन जाए इसलिए नहीं, मेरे बेटे को सुंदर पत्नी मिल जाए इसलिए नहीं, मेरी बेटी को बहुत धनवान लड़का मिल जाए इसलिए नहीं, दुश्मन का नाश हो जाए इसलिए नहीं, किस लिए? भगवान तथागत सम्यक संबुद्ध के प्रति आदर प्रकट करने के लिए। आदर किस लिए? क्योंकि बुद्ध जैसा अनमोल व्यक्ति संसार में उनके अलावा कोई पैदा हुआ ही नहीं। जो ये कहता है कि मेरे बाद में और भी बुद्ध आएंगे और मेरे से पहले और भी बुद्ध हो गए, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं ही हूँ सब कुछ, मैं ही हूँ फन्ने खां, मैं ही हूँ खलीफा, मगर उन्होंने कहा मुझसे पहले भी आएंगे, मुझसे बाद में भी आएंगे। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि कोई बात इसलिए मत मानना कि धर्म ग्रंथ में लिखी है, कोई बात इसलिए मत मानना कि परंपरा से चली आई है, कोई बात इसलिए भी मत मानना कि बहुत प्रचलित व्यक्ति के द्वारा कही है। अरे हद कर दी भगवान बुद्ध ने जब उन्होंने कहा कि कोई बात इसलिए भी मत मानना कि मैंने कही है। उस बात को जब मानना जब तर्क पर, विज्ञान की कसौटी पर खरी उतरे और लोक कल्याण की दृष्टि से सफल हो। तो इसलिए ऐसे महान संदेश देने वाले महामानव के प्रति अगर हम सम्मान व्यक्त करते हैं तो वो पूजा नहीं है। पूजा तो इन्होंने उस पूजा का शब्द का अर्थ ही बदल दिया। लोगों को पूजा जो है, अब हमारे जो अर्जक संघ बहुत क्रांतिकारी आंदोलन है, मैं उसका बड़ा प्रशंसक हूँ। अर्जक संघ के महापुरुषों को हम छाप रहे हैं, मगर वो इसी भ्रांति के कारण वो भी बौद्धों की पूजा पद्धति को, मूर्ति पूजा को, और हमारे जो कम्युनिस्ट भाई हैं जो वहाँ से अनिश्वरवादी होते हैं और वहाँ से जब बौद्ध धर्म में अम्बेडकरी आंदोलन में आते हैं तो उनकी ये अक्सर ये शिकायत रहती है। देखिए, आज भगवान शब्द जो बुद्ध के प्रति इस्तेमाल किया जाता है, भग्ग दोषो भग्ग रागो भग्न मोहो, जिसने सब प्रकार के आश्रमों का, सब प्रकार की तृष्णाओं का भग्न कर दिया, नाश कर दिया, उसको भगवान कहते हैं। इन्होंने भगवान का शब्द का अर्थ ही ईश्वर बना दिया। तो इनका तो बड़ा कमाल है साहब, इनको कैसे काबू करोगे मेरे समझ में नहीं आता। और लगातार लगे हैं अपने अभियान में आगे बढ़ाने में, हमें उनसे कोई मतलब नहीं, हमें सावधान रहना है, हमें सतर्क रहना है। अपनी मान्यताओं को घर घर तक पहुंचाने में बुद्धिवाद की जरूरत पड़ेगी। आज प्रचारकों की ज़रूरत है, आज व्याख्यानकर्ताओं की ज़रूरत है, अपने जितने भी हमारी अवधारणाएं हैं उनके व्याख्याताओं की ज़रूरत है। तो आज इस बात को समझ लीजिए कि भगवान बुद्ध की जो मूर्ति हम अपने बुद्ध विहारों में लगाते हैं वो हमारा एक स्मारक है, वो हमारा एक सविनर है, क्योंकि वो हमारे आदर्श हैं। उनके सिद्धांत मानव मात्र के लिए, जाति के लिए नहीं, मानव मात्र उसमें जितनी भी जातियां होती हैं उन सब के लिए कल्याणकारी हैं। उन पर अगर आप चलोगे तो बुद्ध जैसा व्यक्ति ही कह सकता है ऐसा वचन कि हर एक प्रत्येक व्यक्ति में बुद्धांकुर है, मतलब बुद्ध बनने की गुंजाइश है। कब? जब वो बुद्धत्व प्राप्ति के निर्धारित मार्ग पर चलेगा तब। जैसे बुद्ध चले उसी तरीके से हम बुद्ध को अपना आदर्श मान के अपने सामने रखते हैं, उनका स्मरण करते हैं, उनके मार्ग पर चलने का संकल्प लेते हैं। इसलिए बुद्ध की मूर्ति रखते हैं। बुद्ध से हम कुछ मांगते नहीं, और बौद्ध धर्म में तो कुछ मांगना वर्जित है, पाप है, वर्जित है, पाप है। पाप को पाली भाषा में विनय पिटक का ग्रंथ जब आप पढ़ेंगे उसमें दुक्कट कहा गया है। दुक्कट यानी कि दुष्कृत, बुरा काम, मांगने के काम को दुष्कृत कहा गया है, दुक्कट कहा गया है। मांगने पर प्रतिबंध है, देना तो आप जितना चाहो दे दो लोक कल्याण के लिए। आपने देखा ना, अपना जो श्रेष्ठी थे अनाथ पिंडिक, उन्होंने चौवन करोड़ स्वर्ण मुद्राओं का उन्होंने जेतवन विहार बना करके बुद्ध को दिया था। तो आप धर्म के नाम पर लोक कल्याण के लिए जो भी कुछ देना चाहो दे दो, मगर किसी से एक खोटे पैसे की भी काम न मत करना, अपने पराक्रम से सारे काम करना। ये संकल्प लेने के लिए हम बुद्ध की प्रतिमा के पास बैठते हैं। वो हमारी विरासत है, वो हमारी विरासत है। इस देश की मौलिकता अगर किसी में छिपी है तो बुद्ध और बौद्ध धर्म में छिपी है। उसी के स्मरण के लिए हम मूर्ति के समक्ष जाते हैं। इसके अलावा हमारा और कोई मंतव्य नहीं, और कोई इरादा नहीं, और कोई उद्देश्य नहीं। हाँ, एक कमेंट हमने पढ़ा कि कोई हमारे सुधी श्रोता लिख रहे हैं अपने कमेंट में कि बाबा साहब ने जो एक पेंटिंग बनाई थी भगवान बुद्ध की, उसमें आंखें खुली हैं, मगर ज़्यादातर आंखें तो बंद रहती हैं। देखिए, पहले वो पेंटिंग की बात सुन लीजिए। वो पेंटिंग बाबा साहब ने नहीं बनाई थी। बाबा साहब को पेंटिंग में रुचि थी। बाबा साहब के द्वारा बनाई गई जो स्केच बुक है, मैंने स्वयं अपनी आंखों से नानक चंद रत्तू जी के घर में देखी है। मगर जो वो पेंटिंग की बात करते हैं, वो पेंटिंग हैमिल्टन स्टूडियो बम्बई का जो फोर्ट इलाके में है, जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के अक्सर जिन्होंने फ़ोटो खींचे थे, और वो ना केवल फोटोग्राफर थे बल्कि उनके पास कुछ आर्टिस्ट भी थे जो पेंटिंग बनाकर बाबा साहब को दे देते, औरों को भी देते थे, बाबा साहब ऑर्डर करते थे, बाबा साहब को भी दे देते थे। तो दो पेंटिंगें जो बाबा साहब ने उनसे बनवाई थी, उसमें एक तो भगवान बुद्ध का वो सिर है गांधार कला का, जो गांधार कला अफगानिस्तान की कला है, उसका वो सिर है, उसको पेंसिल स्केच में बनाया गया है। वो प्रतिमा में भी आंखें खुली हैं, इसमें भी आंखें खुली हैं। तो और वो जो जिस आर्टिस्ट ने वो पेंसिल स्केच बनाया गया था उनका नाम था मिस्टर मैसी। ये बात ठीक है, आंख खुली वाला बुद्ध प्रिय था। इसी प्रकार से एक बात और है जो उस कमेंट कर्ता ने नहीं कही, मुझे बैठे हुए बुद्ध प्रिय नहीं है, मुझे तो चलते हुए बुद्ध, मुझे खड़े बुद्ध पसंद हैं। तो इन दोनों का अर्थ समझिए। एक बात तो जो जो कुसंस्कार है ना हमारे बीच में से, निगेटिविटी का, उसको त्यागना है। हम खुली आँख के बुद्ध को पसंद करते हैं क्योंकि बाबा साहब पसंद करते थे, यहाँ तक कोई बुराई नहीं है। मगर बंद आँख वाली प्रतिमाएं जो पहले की बनी हुई हैं, बाबा साहब से पहले, हमारे आंदोलन से पहले की बनी हुई हैं, उनका विरोध करने का कोई मतलब नहीं। बच्चों, उनका विरोध मत करो। आप अपने घर में मूर्ति लाओ, खुली आंख वाली लाओ, पेंटिंग बनाओ, चित्र बनाओ, स्केच बनाओ, खुली आंख के बनाओ, किसने मना किया है? इसी प्रकार से बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के घर में खड़े बुद्ध की प्रतिमा थी, इसलिए उन्होंने कहा था, सोहनलाल शास्त्री को कहा था, अपने परिनिर्वाण से दो दिन पहले कहा था, ये जो सुप्रीम कोर्ट के पास जो आपका प्रगति मैदान है, जब ये बहुत शुरुआती दौर में था, एक छोटा सा कॉम्प्लेक्स भगवान बुद्ध के परिनिर्वाण के 2500 वर्ष के उपलक्ष्य ने सरकार की ओर से एक आर्ट एग्जीबिशन लगाई गई थी इस स्थान पर जहां प्रगति मैदान है, वहां से शुरुआत हुई इस मैदान की, नहीं तो जंगल था सारा। तो उसमें सोहनलाल शास्त्री जी जब गए वहाँ, उनका दफ्तर वहाँ नज़दीक ही था, अभी भी वो दफ्तर है सुप्रीम कोर्ट के पीछे लॉ मिनिस्ट्री का ऑफिस। तो बाबा साहब उनको कार में बैठे दिखे, तो बाबा साहब ने उनको कहा था, आप जा तो रहे हैं, मैं जा नहीं सकता, चलने में समर्थ नहीं हूँ, मगर वहाँ जो कुछ देखो मुझे आकर के बताना। तो उन्होंने जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर से वहाँ की जो प्रतिमाएं देखी, पेंटिंगें देखी, उनके संबंध में जो चर्चा की, तो बाबा साहब ने कहा था, मुझे तो खड़े बुद्ध, मुझे चलते बुद्ध पसंद है। चलते बुद्ध पसंद का मतलब क्या है?
वो ऐसे बुद्ध चाहते थे जो हमेशा गतिशील हों, यानी कि बौद्ध धर्म उन्हें गतिशील पसंद था। जो भिक्खु या जो संस्थाकार, संस्था चलाने वाले पदों पर बैठने के बाद खाली प्रधान होने में गर्व महसूस करते हैं, बाबा साहब इस प्रथा के विरोधी थे। बाबा साहब कहते थे पद पे बैठना गौरवशाली नहीं, पद पे आप जब बैठ गए हो आपने क्या किया वो बताने लायक भी तो कुछ करो। तो इसलिए साथियों, जो भगवान बुद्ध की जो आंखें खुली हैं, बाबा साहब को पसंद थी, हम उसके विरोधी नहीं हैं, हमें भी पसंद है, मगर बंद आंख का भी तात्पर्य समझ लो। उसके दो कारण हैं। एक तो जब आदमी बहुत अधिक आनंद में होता है तो स्वतः आंख मुंद जाती है, नहीं, जब बहुत खुशी में होता है तो आंखें मुंद जाती हैं। जब आनंद चरम स्थिति में प्राप्त होता है तो आंखें मुंद जाती हैं। दूसरा, जब महापुरुष ध्यान मुद्रा में होता है तो अपने चित्त को एकाग्र करने के लिए आंखें मुंद जाती हैं, आंखें मूंदनी पड़ती हैं। जिस प्रकार से मौन रहना पड़ता है, आर्य मौन रखना पड़ता है। और एक बात और कि जब भगवान बुद्ध चारिका पर होते थे, यानी कि पैदल चलते थे, तो उनकी दृष्टि सात कदम या दस कदम नीचे जमीन पर होती थी, इधर उधर नहीं देखते थे। कारण क्या है कि इधर उधर देखना, ये देखना, वो देखना, ये देखना, ये चंचल, ये मन की चंचलता का प्रतीक है जो बहुत बड़ा दुर्गुण है। तो भगवान बुद्ध की दृष्टि स्थिर थी, संयत थी। सात कदम जब व्यक्ति देखेगा तो दूर से खड़े हुए व्यक्ति को लगेगा आंखें बंद हैं। अब आपको मेरी आंखें बंद नजर आ रही होंगी ना, तो इसी तरीके से वो जो आंखें जो जिसको हम बंद कहते हैं वो बंद नहीं है, वो प्रतिमांकन, स्कल्पराइजेशन या चित्रण, पेंटिंग में ये चीज़ें बनाई जाती हैं। वो एक माध्यम है, उसको हम बगैर मतलब का वितंडावाद, बगैर मतलब का झगड़ा, बगैर मतलब का तर्क कुतर्क ना करें, बल्कि वास्तविकताओं को समझने के लिए असली काम करें। असली काम क्या है? अपनी विचारधारा को फैलाएं। बाबा साहब कह के गए थे कि मैं भारतवर्ष को बुद्धमय करूंगा, उस लक्ष्य को याद रखना। और बुद्धमय भारत ये फालतू के विवादों से नहीं होगा। मैं जितना समझा सकता था आपको समझाया। उम्मीद है कि कुछ शंकाओं का समाधान जरूर हुआ होगा, और अगर ऐसा होता है तो हम समझते हैं कि Samyak india tv अपने प्रयास में सफल है। इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद। नमो बुद्धस।
बहुत बहुत साधुवाद बौद्धाचार्य जी का। हमारा ज्ञान दर्शन इतने अच्छे तरीके से करते हैं, सिंपल तरीके से करते हैं कि हर किसी को समझ आ जाता है। और अगर ये जानकारी आपको भी अच्छी लग रही है, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, तो इसे अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने अमूल्य कमेंट कीजिए। जय भीम, जय भारत।